हेलो बच्चों, मैं हूँ Indradi और आज आपके लिए लेकर आई हूँ पंचतंत्र की एक कहानी जिसका शीर्षक है टेरिबल बेल। वैसे तो ये कहानी अंग्रेजी में है, लेकिन मुझे इसे हिंदी में सुनाने में मजा आता है, क्योंकि मैंने अपने बचपन में इसे हिंदी में सुनी थी, इसलिए मैं इसे हिंदी में सुनाऊँगी। तो हिंदी में इसका शीर्षक हो जाएगा भयानक घंटा। चलिए सुनते हैं पंचतंत्र की भयानक घंटा।
ब्रह्मपुर नामक एक गाँव में एक बहुत ही सुंदर सा मंदिर था। एक दिन दोपहर को सब लोग अपने काम में व्यस्त थे। तभी एक चोर वहाँ आ पहुँचा और मंदिर में चोरी करने के ख्याल से घुसने लगा। परंतु यह क्या, मेरी तो किस्मत ही खराब है, मंदिर के तो सारे दरवाजे बंद हो गए हैं। तभी उसकी नज़र मंदिर के बाहर लटकी हुई घंटे पर पड़ी और उसने उसे चुरा लिया और लगा भागने। भागते भागते उसने मन ही मन सोचा कि इसे किसी दूसरी गाँव में जाकर बेच दूँगा तो अच्छा खासा पैसा कमा लूँगा। दूसरे गाँव में पहुँचने के लिए उसे जंगल के रास्ते से गुजरना था। तभी उसकी नज़र एक शेर पर पड़ती है और वह घंटे को वहीं पर छोड़कर अपनी जान बचाने के लिए भागता है। दूसरे दिन घूमते घामते कुछ बंदर वहाँ आ पहुँचते हैं। अरे यह क्या, एक बंदर कहता है। दूसरा कहता है, अरे मुझे मालूम है, मुझे मालूम है, मैंने इस तरह की चीज़ को पहले भी देखा है। इसे अगर जोरों से हिलाओगे तो इससे मज़ेदार ध्वनि निकलेगी। और बंदरों ने अपनी पूरी ताकत से बारी बारी से घंटे को बजाना शुरू किया और यह आवाज़ चारों ओर गूंजने लगी। कुछ समय बाद दो यात्री ब्रह्मपुर की तरफ आ रहे थे। एक ने दूसरे से कहा, भाई तुम्हें कुछ दिखाई पड़ रहा है? दूसरे ने कहा, हाँ हाँ बिल्कुल बिल्कुल। और उसी समय जोर जोर से घंटी बजने लगी।
भाई भागो भागो, मुझे तो लगता है यहाँ कोई भूत है। और अपना बोरिया बिस्तर लेकर दोनों ने दौड़ लगाई और सीधे जाकर ब्रह्मपुर गांव पर ही रुके। वहां पहुंचते ही लोगों ने उन्हें चारों तरफ से घेर लिया। अरे क्या हुआ भाई, आप दोनों इस तरह घबराए हुए क्यों हो? अरे लगता है पहाड़ के उस तरफ कोई भूत है जो भयानक आवाज निकाल रहा है। सुनो सुनो, तुम सब भी सुनो। हाँ, लगता है कोई भूत है। और जैसे ही गांव में यह खबर फैली, लोगों ने तरह तरह की बातें बनानी शुरू कर दी। अरे उस भूत के बड़े बड़े कान हैं, जब वह उसको हिलाता है तो उससे आवाज निकलती है। अरे यह तो खा जाएगा सबको। कुछ ने तो भूत का नाम भी रख दिया, घंटकर्णा।
तो देखा आपने, भूत का नामकरण भी कर दिया गया। इसे कहते हैं अफवाह फैलाना, बात का पतंगड़ बना दिया है ना। तो चलिए देखते हैं शरारती बंदरों ने बंदरों ने कैसे उस घंटे को वापस किया।
पर इसी गांव में एक बहुत ही समझदार स्त्री रहती थी। उसने समझदारी से काम लिया और बहुत सोचने पर उसने यह निष्कर्ष निकाला कि हो ना हो यह बहुत ही बड़े से घंटे की आवाज़ है। उधर गांव वालों ने मिलकर सरपंच के पास जाने का विचार किया और वहां पहुंचने पर लगे शिकायत करने। सरपंच जी, पहाड़ के उस पार एक शैतान है। हम सबको डर है कि जल्द ही वह यहाँ पर भी आ पहुंचेगा और हम सबको खा जाएगा। हम आज ही इस गांव को छोड़कर चले जाएंगे। अब सरपंच बड़े ही चिंतित हुए और गहरी सोच विचार में डूब गए। इस समझदार स्त्री ने जब सरपंच को इस तरह से चिंतित देखा, वह तुरंत उठी और आगे बढ़ी। सरपंच जी, आप मुझे कुछ पैसे दे दें तो मैं भूत को भगा सकती हूँ।
आप भगाएँगी? जी हाँ, बिल्कुल। सरपंच ने मुखिया से कहा, इस स्त्री को जितने भी पैसों की आवश्यकता है दे दें। स्त्री ने पैसे लिए और सीधे निकल पड़ी पहाड़ की ओर। रास्ते में उसने कुछ आम खरीदे। बीच में जंगल पड़ा और उसने उन आमों को वहाँ बिखेर कर रख दिया, क्योंकि उसे यह अंदाज़ा लग चुका था कि हो ना हो यह भूत आम खाने के लिए अवश्य आएगा। और वह पेड़ के पीछे छिपकर देखने लगी। कुछ समय बाद उन बंदरों को महक, आम की महक आई और वह झुंड में वहाँ आ पहुँचे। अरे, यहाँ तो आम है। स्त्री दूर खड़े होकर देख रही थी कि बंदरों के हाथ में बड़ा सा घंटा था। आम के लालच में बंदरों ने घंटे को वहीं पर फेंक दिया और लगे बड़े चाव से आम खाने। मुझे पता था कि कोई भूत वूत नहीं है यहाँ, ये सब इन बंदरों का काम है। उसने तुरंत ही घंटे को उठाया और गाँव की ओर दौड़ पड़ी और सीधे सरपंच के पास पहुँची। लीजिए महाशय, यह रहा आपका भूत। और उसने पूरी बंदरों की कहानी सरपंच से कही कि हो ना हो किसी ने मंदिर से घंटे को चुराया होगा और यह घंटा इन बंदरों के हाथ लग गया। सरपंच ने कहा, मैं आपकी बुद्धि और चतुराई से प्रसन्न हूँ और उसे बहुत सारा इनाम भी दिया। उस दिन से सारा गाँव उस स्त्री की इज्जत करने लगा।
तो यह कहानी यहीं समाप्त होती है और मैं मिलती हूँ इसी कहानी के संग इंग्लिश में, आज नहीं दो दिन के बाद। चलिए फिर मिलते हैं इसी कहानी के संग terrible bell. Till then stay safe, bye bye.